नमस्कार प्यारे किसान भाइयों, आपका अपना ही चैनल Village Kisan में आप सभी का स्वागत है। इस video में आप देखेंगे Barbati ki kheti किस प्रकार से किया जाता है, बीज के बुआई कब किया जाता है और बीज के बुआई के बाद हार्वेस्टिंग तक पूरे जानकारियाँ इस video में बताया गया है कि फर्टिकेशन आप कब करते हैं, बीज शोधन कैसे करते हैं और इसमें उर्वरक देते समय किन-किन बातों को ज़्यादा ध्यान पर रखना पड़ता है और कितने दिन पर आप तुराई कर सकते हैं, सारी जानकारियाँ इस video में आपको मिलेगी। channel पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ channel को subscribe करके video को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए video स्टार्ट करते हैं। किसान भाइयों, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि किन मिट्टी में और कितना इसका पीएच मान होता है तो ज़्यादा अच्छा होती है। तो बलुई दोमट मिट्टी और दोमट मिट्टी में इसका खेती अच्छे से हो जाती है और भी जो इंडिया में मिट्टी होता है उनमें खेती इसका किया जाता है। और इसका पीएच मान के बात करें तो पाँच दशमलव पाँच से लेकर के छः दशमलव सात तक इसका खेती करते हैं तो बहुत ही अच्छा और उपयुक्त माना जाता है। अब चाहे तो इस प्रकार से देख रहे हैं मेट बना करके इसका जो टोभाई होता है ऊपर कर सकते हैं, या नहीं तो जो फ्लैट सिस्टम से होता है या क्यारियाँ बना करके, जो आप ये देख रहे हैं कि इस प्रकार से क्यारियाँ बना करके बीच में नाले बना दे पानी निकलने के लिए, ताकि आराम से पानी निकल सके। और ये ज़मीन जो होता है इस प्रकार से बनाने के बाद जो होता है ये थोड़ा सा ऊपर होना चाहिए ताकि पानी का निकास अच्छे से हो सके। और इस प्रकार से देख रहे हैं कि बीच में नाली बना करके दोनों साइड से क्यारियाँ बना हुआ है, तो इस प्रकार से बना ले ताकि कभी भी आप पानी इसमें देंगे तो एक ही बार में आप जैसे कि इस नाली में पानी आप देते हैं तो लेफ्ट में भी देख रहे हैं जो क्यारियाँ बना हुआ है उसमें आप पानी दे सकते हैं और राइट में जो बना हुआ है उसमें भी पानी आप दे सकते हैं। अब बात करते हैं इसके खेती करते समय जो उर्वरक लगती है वो कितना मात्रा में दे सकते हैं। सड़ा हुआ गोबर के खाद हेक्टेयर के हिसाब से मैं बता रहा हूँ, दस से लेकर के पंद्रह टन प्रति हेक्टेयर की दर से दे सकते हैं। यूरिया जो है वो साठ K G, single super phosphate तीन सौ दस K G, muriate of potash जो है वो पचास के जी, सल्फर बीस के जी, जिसमें सब साथ में देना होता है। सिर्फ इसमें यूरिया का मात्रा आधा दे जिस समय खेती करते हैं, तैयार खेत को करते हैं, जिसमें बुआई करते हैं उस समय, बाकी उसमें तीस किलो जो यूरिया बदा, बचा होता है आधा, उसको जब आप बिजाई कर देते हैं और पौध जो हो जाता है पच्चीस से तीस दिन का हो जाता है तो सिंचाई करके तीन दिन के बाद जो होता है वो पहला यूरिया जो आप दिए रहते हैं उसके बाद दूसरा यूरिया देने का जो टाइम आता है जो तीस के जी बचा होता है उसके बाद आप तीस किलो जो यूरिया बचा होता है उसको आप दे सकते हैं। और इस बीज का जो बुआई होता है वो कतार से कतार का जो दूरी होता है पैंतालीस से साठ सेंटीमीटर पर रखे और पौध से पौध की दूरी है दस से पंद्रह सेंटीमीटर पर रखे और गहराई जो होता है इसका तीन से चार सेंटीमीटर नीचे इसका बुआई आप कर सकते हैं। फिर बात करते हैं कि जिस समय इसका आप खेती करते हैं उस समय खरपतवार जो होता है वो नष्ट करने के लिए इसका स्प्रे आता है जो आप दे सकते हैं। जिस समय बुआई करते हैं उसी समय दे सकते हैं।
तो बुआई करने के बाद ही तुरंत ही बाद जो है वो पेंडेमिथालिन जो होता है तीन पॉइंट तीन लीटर दवा को सात सौ लीटर पानी में घोल करके और प्रति हेक्टेयर के हिसाब से आप इस पर छिड़काव करते हैं तो खरपतवार जो होता है वो 20 से 25 दिनों तक वो नहीं आ पाएगी। जब 20 से 25 दिन हो जाता है तो नहीं आएगी। उस समय क्या होता है कि जो आप बरबट्टी का पौधा लगाए होते हैं वो काफ़ी ऊपर आ जाता है अंकुरित होकर के, और ये देख रहे हैं कि इस प्रकार से चार से पाँच पत्ती के तब तक हो गया होता है। उसके बाद जब खरपतवार उसमें उग आता है तो उसको आपको हाथ से या मजदूर से चुनाई इस प्रकार से जो देख रहे हैं कर रहे हैं इस प्रकार से कर करके और उसको निकलवाना होता है। तो इस प्रकार से करके आप निकलवा सकते हैं। ऐसे करके अगर निकलवाते हैं खरपतवार तो वो जो बरबट्टी लगा होता है वो काफ़ी जो होता है वो बरपार लेने लगता है और तेज़ी से बरपार लेते रहता है। फिर उसके बाद क्या करें, जो खरपतवार होता है सभी को नियंत्रण कर देने के बाद अब बात आती है इसमें कि खरपतवार जैसे नियंत्रण हो जाता है तो सिंचाई कर दे। सिंचाई करने के बाद जो होता है और भी आपका जो बरबट्टी होगा वो तेज़ी से बरपात लेने लगेगा। उससे पहले जिस समय आप बीज का बुआई करते हैं उससे पहले बीज का शोधन करना ज़रूरी होता है। तो शोधन करने के लिए जो होता है थीरम या कैप्टान जो होता है वो लेकर के दो से तीन ग्राम प्रति किलो बीज के हिसाब से दर से उसको बीज को शोधित करके तब बीज को होता है वो ज़मीन में लगाना होता है। उसके बाद जो देखेंगे कि फंगस जो होता है वो बीजों में नहीं लगेगा। और बीज के मात्रा जो है प्रति हेक्टेयर की दर से आप 20 से लेकर के 25 किलो प्रति हेक्टेयर के दर से लग जाती है। और इसमें बहुत सारे जो होता है कि वैरायटी आते हैं, तो बौना किस्म के जो वैरायटी होते हैं वो ज़्यादा किसान भाई करते हैं, क्योंकि जो बौना किस्म के वैरायटी होते हैं वो ज़मीन पर डायरेक्ट लगा करके जो फ्लैट सिस्टम से करते हैं तो या जो बेड बना करके करते हैं तो उसमें जो होता है बौना किस्म बहुत ही अच्छा होता है। अगर आप मचान विधि से करते हैं तो जो बोल्ट आता है, बोल्ट वैरायटी आता है जो ऊपर चढ़ा करके मचान पर किया आता है वो कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि जो ज़मीन पर अगर आप करना चाहते हैं उस समय बौना किस्म ले, जब आपको मचान पर करना होता है तो दो बोल्ट जो आता है वैरायटी उसको लेकर के आप मचान विधि से या ऊपर चढ़ा करके आप कर सकते हैं। तो बौना किस्म जो आता है उसमें होता है पूसा कोमल, पूसा सुकोमल, काशी कंचन, काशी गौरी, काशी उन्नति, ये सब जो है बौने किस्म है। इसमें और भी जो होता है वैरायटी आता है, जैसे पूसा फागुनी, पूसा बरसाती, पूसा दो फली, पूसा ऋतुराज, ये सब जो होते हैं बरबट्टी के जो उन्नत किस्में हैं वो किस्में सब है। इसका खेती कर करके आप अच्छे से जो होते हैं बरबट्टी के खेती करके आप उपज ले सकते हैं। और जो झाड़ूनामा होता है जिसका झाड़ होता है उसका खेती आप फ्लैट पर करें या जो बेड होता है उस पर करें। जो बोल्ट वाला आता है वो जो होता है मचान विधि से किया जाता है। और इसका खेती जो होता है अब तो हर सीज़न में इसका खेती होने लगा है। वैसे इसका खेती जो होता है जून से लेकर के जुलाई अगस्त तक किया जाता है। तो ज़्यादा बर्फार और उससे ज़्यादा उन्नत जो होता है किस्म लगाने के बाद जो होता है इसे आप फली ले सकते हैं। वैसे जनवरी और फरवरी के महीना मार्च तक भी इसका खेती किया जाता है। और बरबट्टी में लगने वाले जो कीट होता है वो डाउनी मिल्ड्यू और लेट ब्लास्ट होता है, जैसिड, माहू, पता लपेटक जो होते हैं ये होता है, रस चूसक जो होते हैं, ये सब कीट जो लगता है जो कि एक पौधे से दूसरे पौधे में ये ज़्यादा होने के बाद जो है वो फैलने लगता है। और इस प्रकार से होता है कि एक पौधा में हो जाने के बाद होता है आपका दूसरे तीसरे पौधा में ऐसे कर कर के जितने सारे पौधे होते हैं सभी में ये जो होते हैं कीट वो लगने लगता है और ये जो प्रकोप है वो देखने को मिलने लगता है। तो ये वायरस होता है। इसके निवारण के लिए आप जो होते हैं आप अपने फसलों पर स्प्रे कर सकते हैं। तो स्प्रे करने के लिए जैसे कि इसमें पहले स्प्रे जो करते हैं तो देखें कि मैंकोजेब का स्प्रे आप कर सकते हैं। मैंकोजेब ले करके और स्प्रे कर दे। उसके स्प्रे करने के 10 से 15 दिन के बाद जो होता है फल छेदक होता है वो पकड़ लेता है। फल छेदक के लिए भी आप स्प्रे कर सकते हैं। तो फल छेदक जो लग जाता है उसके लिए स्प्रे करने के लिए इसमें इमिडाक्लोप्रिड जो आता है उसका दो लीटर पानी में एक एम एल डाल करके और इस दर से आपके जितना खेते हुए उस हिसाब के दर से इसमें जो होते हैं स्प्रे करके और जो इसमें तना छेदक जो होता है या जो होते हैं क्या कहते हैं इसमें फल छेदक जो होता है उसको आप नियंत्रण कर सकते हैं। उसके बाद होता है कि इसका जैसे कि 40 से लेकर के 45 दिन जब हो जाता है तो इसमें फ्लावरिंग और फ्रूटिंग शुरू हो जाता है। पहले फ्लावरिंग शुरू होता है, उसके बाद इसमें फ्रूटिंग शुरू हो जाता है और ऐसे करके 50 दिनों के बाद से जो होता है 50 से 55 दिनों में हार्वेस्टिंग करने लायक जो ये सब होते हैं वो तैयार होता है, मैच्योर होता है। उसके बाद जो होते हैं कि आप इसको हार्वेस्टिंग के लिए तैयार होता है तो हार्वेस्टिंग कर सकते हैं। और इसका तुराई जो होता है चार से लेकर के पाँच दिनों पर इसका अंतराल पर तुराई कर सकते हैं, जो कि अभी देख रहे हैं कि ये जो है अभी 45 दिन का हो चुका है। तो इसमें देख रहे हैं धीरे धीरे इसमें सभी में फ्लावरिंग जो है वो आना स्टार्ट हो रही है। तो इस प्रकार से ही जो आप पौधे देखेंगे आगे कि उसमें देखेंगे कि बहुत सारे इसमें बरबट्टी लग जाते हैं। जैसे कि 55 से लेकर के 60 दिनों का हो जाता है तो बरबट्टी जो है इसमें बहुत ही ज़्यादा इसमें लग करके आने लगता है। और इस प्रकार से अब अगर आप खेती करते हैं और ऐसे फर्टिकेशन करते हैं तो देखेंगे आपका बरबट्टी जो होता है उसका लंबाई और जो होता है शाइनिंग बहुत ही ज़्यादा अच्छे से निखर करके आते रहता है। जैसे कि देख रहे हैं इस प्रकार से कि ये जो बरबट्टी देख रहे हैं कितने अच्छे से ये निकला हुआ है और फ्लावरिंग हुआ हुआ है और बहुत सारे जो बरबट्टी है वो लग करके बिल्कुल तैयार भी हो चुका है हार्वेस्टिंग के लिए। तो देख रहे हैं कि हार्वेस्ट जो है इस प्रकार से होंगे आपके बरबट्टी के। तो ऐसे कर करके आप बरबट्टी की खेती कर सकते हैं। और किसान भाइयों एक बात, बरबट्टी की खेती करने के लिए तो खेती आप करते ही हैं। बहुत से किसान भाई होते हैं कि फल लेने के लिए बरबट्टी की खेती करते हैं और बहुत से किसान होते हैं इसके चारा के लिए यूज में लेते हैं। तो चारा के लिए अगर आप यूज में लेते हैं तो मैं सलाह दूंगा कि इस पर किसी भी प्रकार का जो स्प्रे होता है वो ना करें, क्योंकि चारा के लिए अगर इस्तेमाल करते हैं तो इसको जानवरों को खिलाना होता है, उस समय इस पर स्प्रे करना सही नहीं होता है। तो अगर आप चारा के लिए बरबट्टी की खेती करते हैं तो इस पर किसी भी प्रकार का जो स्प्रे होता है जो कीटनाशक या कोई भी स्प्रे होता है वो न करें। अगर आप स्प्रे करते भी हैं या कर दिए हुए हैं तो देखें कि जिस समय आप फल तुराई करते हैं उससे 15 से 20 दिन पहले स्प्रे किया हुआ होना चाहिए, या अपने चरे के लिए इस्तेमाल करते हैं अपने बरबट्टी को तो उस समय जो होता है कि 25 से लेकर के आप देखें कि 20 से 25 दिन के पहले अगर आप स्प्रे कर किए हुए हैं तब इसका जो होता है कि आप जो झाड़ होता है उसको काट करके जानवरों को खिला सकते हैं। या फली लेना चाहते हैं तो फली के ऊपर भी कम से कम 20 दिन पहले स्प्रे किया किया हुआ होना चाहिए, तब इसमें से आप जो होते हैं या फली ले सकते हैं, या नहीं तो जो इसका झाड़ होता है उसको चारा के रूप में काट करके आप अपने जानवरों को खिला सकते हैं। तो इस प्रकार से आप बरबट्टी का जो खेती होते हैं वो कर सकते हैं। बरबट्टी की खेती पहले बता चुका हूं कि आप जो फ्लैट सिस्टम होता है उस पर भी कर सकते हैं, या जो मचान विधि होता है उस पर कर सकते हैं। जो या साइड से जो बाउंड्री होता है आपके खेतों के, वो चारों साइड से बाउंड्री इस प्रकार से घेराव करके उसके ऊपर जो होते हैं क्या कहते हैं कि इसका जो बेल होता है, जो लत्तर होता है उसको चढ़ा करके और इस प्रकार से किनारे किनारे चढ़ा करके उससे भी आप जो होते हैं इससे उपज ले सकते हैं। तो इस प्रकार से जो होता है कि बरबट्टी के खेती कर करके आप अच्छे लाभ के साथ मुनाफा ले सकते हैं। और इसमें जो होता है प्रोटीन, कैल्शियम, आयरन, फास्फोरस भरपूर मात्रा में इसमें पाया जाता है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके आप हमें ज़रूर बताएं, और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक ज़रूर करें। तो चलिए फिर किसी नए वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए नमस्कार।